हेलो फ्रेंड आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चानल एक्सवर्ट स्टेडी में फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं फाइनली बात करने आया हूँ बिहार से सी आयोग के उपर और हाँ फ्रेंड मैं आप लोगों से एक रिकेस्ट करने आया हूँ आसा करते हैं कि आप लोग जरूर करेंगे फ्रेंड हम सभी लोग जानते हैं कि ये वेकेंसी आज की नहीं है ये वेकेंसी 24 की वेकेंसी है और इस वेकेंसी को लिकर कि अब लगबाग 8 साल होने वाला है लेकिन अभी तक कि इसकी परकिरिया पूर्ण नहीं हुए यानि कि फाइनली रिजल्ट नहीं आया फ्रेंड सोच रहे ये वेकेंसी आ ना जाने ये और कितना वक्त लेगा है ना तो फ्रेंड अब हाथ पे हाथ रख करके बैठने से नहीं होने वाला है अब समय आगे है सरकार को जगाने की तो इसलिए फ्रेंड अब हम लोग को इस पर लगना होगा पूडी तरस से क्यूंकि फ्रेंड ये बिहार सरकार और इनके लोग ये नहीं चाहते कि ये वेकेंसी पर किरिया बहुत ही जल्द हो है ना इसलिए ये वेकेंसी को टाला जा रहा था है तो फ्रेंड इस वेकेंसी को लेकर के ना जाने कितने अभ्यार्थी तो अपनी पढ़ाई तक के छोड़ दिये हैं और ना जाने कितने कैनेट ऐसे होंगे जिनका इस क्रिटेडिया ही खतम हो गया होगा अन वेकेंसी के लिए करके है ना तो फ्रेंड मैं उन सभी बावनों हजार कैनेट से रिक्वेस्ट करने आया हूं बस आप लोग एक छोड़ा है एक लोग मी तो आप लोग देखता आप लोग ज्यादा섯 ज्यादा हो सके तो आप लोग-ट्वीज करें न? के पफालत उन? देखे फिरेंड यह लोग भी चुछ किये हैं डिकलियर बीससी टैपिंग लिस्ट और यह नितीश कुमार पीएमों इंडिया बीससी चेर्मेन और यादत तेश्वी को भी चुछ किये हैं मतलब टैक किये ठीक है और विभीन सोचल मेडिया को किये हैं तो आप लोग भी इसी तरह से चीट करें हैं इसे क्या होगा कि फिरेंड हम लोग के फेवर में कुछ नया निकल करके आएगा है ना थाकि यह सरकार जल्दी कुछ इस पर एक्सन ले नहीं तो फिरेंड यह वेकेंसी ना जाने कब यह पूरा होगा तो यही मैं कहने आया था आप लोग से आसा करता हो कि आप लोग जरूर इसे पूरा करेंगे तो फिरेंड आज के लिए इतना ही रखता हूं फिर मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में